नमस्कार, मैं डॉक्टर संजे शर्मा, सभी सिक्सक साथियों का NIOs के इस स्टूडिय में स्वागत करता हूँ साथियों, आज हम परियावन अध्यन के विशे में कौन-कौन से स्टिक्षन अधिगम विदिया हैं जो प्रभावी भूमी का निभाती है, उनके बारे हम बात करेंगे इन विदियों के बारे में जानने से पूर हम ये समझने का परियास करेंगे कि आखिर सीखना किसे कहते हैं, सीखना किस प्रकार संभव बन पाता है और खास तोर पर छोटी कक्षाओं में परियावन का अध्यन क्यों जरूरी है क्यों? क्योंकि आज हमारी जो बातचीत है, वो उस विशे के बारे में जो महतपूर्ण गतिविदिया हैं, जो महतपूर्ण सिक्षन अधिकम विदिया हैं, उनको सुनिशित करने की तरफ है तो निशित रूप से हमें जानना समझना होगा, कि आखिर हम परियावन दिन क्यों करना चाहते हैं और इन विदियों को सुनिशित कैसे किया जाए, एक सिक्षक होने के नाते, उस विशे वस्तु के आधार पर हम कैसे चैन करें, कि कौन सी विदियां बेतर हो सकती है साथ ही साथ इन विदियों के चैन में और इन विदियों को अपनी कक्षा में इस्तिमाल करने में एक सिक्षक की भूमिका किस प्रकार की होती है, इसके बारे में हम आज की बात में चर्चा करेंगे सबसे पहले हम ये जानना है कि सीखना किसे कहते हैं जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि सीखना एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा वित्ति के वेवार में कुछ खास तरह के हम बदलाव करना चाहते हैं जब वित्ति के वेवार में ये बदलाव हो जाते हैं तो हम ये कह सकते हैं कि वह व्यक्ति सीखने की प्रक्रिया में हैं। अक्सर ये बदलाव इस्ताई होते हैं और इन बदलावों के माद्यम से हैं, इन परिवर्तनों के माद्यम से हैं। व्रति अपने जीवन में कुछ खास तरह के लक्षे जो उसने निर्धारित कियें उसकी प्राप्ती करता है सीखना एक प्रकार से एक सुविचारित प्रक्रिया है एक योजना बद्ध प्रक्रिया है किसने किसी योजना के साथ आगे बढ़ रही होती है और इसमें मांसिक इस्तिती भी काम करती है बच्चे का संग्यानात्मक का जो वेवस्ता है वो भी उस सीखने की प्रक्रिया का हिस्सा बन रही होती है इस प्रकार सीखने वाले की बहुमी का या बच्चे की बहुमी का एक सक्रिय, संचेतन और एक उत्परेरक्की होती है जिसमें बया सीख रहा होता है अतब इसकना अक्सर यह माना जाता है कि एक संदर्व साफिक्स प्रक्रिया है आईए हम इस पर बात करें कि आखीर बच्चे सीखते कैसे हैं बच्चे हमारी कक्षवा में आप सब लोग देखते हैं कि बच्चे नकल करके सीखते हैं अपने द्वारा किये गए कारिये को खुद दोराते हैं किसी और के द्वारा किये गई कार्ये को भी द्वारा कर वो सीखते हैं, गलतियां करके सीखते हैं, अभ्यासियों तुर्टिक के नियम से वो सीखते हैं, बच्चे देखकर भी सीखते हैं, और अवलोकन करके एक नए वेवार का निर्मान कर रहे होते हैं, बच्चे अपने अन परियावण अध्यन में एक सिख्षक होने के नाते हम कई प्रकार की विद्यों का चैन करते हैं पर इन विद्यों के चैन से पूर्ग कुछ बाते जो हमें जानना चाहिए हमें सब्सक्राइब बहुत महतोपूर है आईये हम इसपर से एक प्रकार का जो अनुभव उसने अर्जित किया है उन सब को लेकर वो हमारी कख्षा में आ रहा होता है हमें मानना चाहिए कि सभी बच्चे स्वभाव से जिग्यासु होते हैं कुछ ने कुछ जानना चाहते हैं कुछ ने कुछ करना उत्सुकता होती है उनको कुछ में हमारे परियावन अध्यन के विशे से भी जुड़ती है वह ये कि बच्चे अपने परिवेश से अपने आसपास के माहोल से एक बैतर प्रकार से सीख पाते हैं और इन सब को सीखने को ही हमें एक शिक्षक होने के नाते समय दन्शिल होते वे समझना होगा सीखने से जो अभी प्राय है वो ये कि बच्चों के जो अनुभव हैं यदि बच्चा अपने अनुभवों को दोराता है उन अनुभवों पर परियोग करता है उन परियोगों के आधार पर या अपने अनुभवों के आधार पर वो बातचित करना चाहता है उन पर सवाल खड करता है अपने साथियों से चर्चा करता है सोचता है और खुद से करके देखता है तो निश्चित रूप से ये गतिविदी या ये पूरा का पूरा जो कारिकरम है वो सीखने के तरफ बढ़ रहा होगा आप अपनी कक्षा में इस प्रकारी हनुमान लगा सकते हैं कि बच्ची सीखने की इस्तिती में हैं सीखने के लिए तयार हैं एक सिक्षक की बड़ी जिम्मेदारी बन जाती है कि वह अपने बच्चों को अपनी कक्षा में सीखने का मोका दे सीखने के आउसर दे और सीखने के लिए जो जरूरी माहूल है वो बनाए उसका निर्मान करना एक हमारी कक्षा में की जाने वाली सभी गतिविदियों के केंदर में बच्चे हों क्यों कि सभी गतिविदिया बच्चों के लिए होती है सभी प्रकार की किरिया का लाप उस कक्षा में जो आप करने जा रहे हैं जिनके लिए आप तयार हैं वो सब बच्चों के लिए किया जाते बच्चे यदि सयोग करके उस गतिवीदी में जूड रहे हैं बच्चे भागीदारी कर रहे हैं तो यह प्रकार का सीखना ही है आईए अब हम इस पर चर्चा करें कि जिसकी विशे में हम लोग बात करने जा रहे हैं कि आखिर हम पर्यावरण का अध्यान क्यों करते हैं जब ह अपनी कक्सा को बैतर बनाने के लिए पर्यावरण अध्यान मूलता है बच्चे के परिवेस को समझने का परियास है और इसके आदार पर हम यह कह सकते हैं कि यह उसके सीखने की पहली पाट चाला है यहाँ पर जो बच्चा है वो अपने प्राकृतिक सामाजिक और परिवेस को समझ पाता है वो उससे सीखता है परिवेस की घटनाओं के बीच वह कार्य कारण संबन को खोज पाता है कि यह घटना क्यों हुई बारिस का गर्मी के साथ क्या रिस्ता है पानी के साथ क्या रिस्ता है पानी और खाद बीच का पेड़ पोदों की विकास के साथ क्या रिस्ता है और इन सब घटनाओं को जब वो देखता है या करता है तो निश्चित रूप से उसमें एक विज्ञानिक नजरिया विक्सित हो रहा होता है ये विग्यानिक नजरिया एक प्रकार से या विग्यानिक तरीका ये प्रकार से उसके अंदर एक सजग होने की स्थिति उत्पन करता है जो उसके परियावरण से आती है परियावरण का अध्यन छोटी कक्षव में खास तोर पर इस बात को भी बताता है कि परियावरण के घटक या परियावरण जिन से बनता है और सामाजी घटनाओं के बीच एक अंतर संबंद है कुछ खास तरह का भुगोल कुछ खास तरह के रहन सेन को प्रभावित करता है रगिस्तान में रहने वाले प्राणी पहाडी इलाकों में रहने वाले प्राणी या वाँ की खास पर रखिये वनस्पती खास तरह के जीवन संबंद वाँ का रहन सेन खान पान ये मोटे तोर पर ये माना जाता है कि उस भुगोल के साथ इस्ता बनाता है तो परियावरण को समझ कर हम मानवे समाज को समझ रहे होते हैं मानवे समाज की विचार और उनकी परमपरां को जान रहे होते हैं इस आधार पर हम कह सकते हैं कि परियावरण का अध्यान बच्चे को अपने पडोस के बारे में बताता है, अपने खान पान के बारे में बताता है, अपने इतियास के बारे में बहुत कराता है, भाशाओं के बारे में बात करता है, उसके वस्ती में, उसके गाउं में होने वाली करशी के बारे में बताता है, और इस करशी का व्यापार के साथ क्या रिस्ता है, व श्रूसरक् 對ृर्ट मं में आत्म विश्वास को भरता है जब करके देखते वो घटना है वो होती जो इसके अपने रोज मर्रा के जीवन में वो हर दिन देख रहा होता है तो इस प्रकार परियावन अध्यन आत्म विश्वास को बढ़ाने वाला होता है बच्चों में एक दूसरे के एहमियत को हम समझ सकते हैं परियावन अध्यन के माध्यम से और ये एक सकारात्मक जो निर्भड़ता है यानि कि एक विक्ति सब के लिए है और सब एक विक्ति के लिए है ये जो अवधारना है ये परियावन अध्यन के लिए बहुत मैतुपूर्ण बनती है बच्चे काम करते समय अपने अनुभों को रचते गड़ते और उनको विक्सित करते समय कुछ खास तरह के निर्ने कर पाते हैं कुछ खास तरह के फैसले ले पाते हैं इन सब में एक की भूमी का और अपने सम्मू की भूमी का या अपनी कक्षा की भूमी का या कक्सा के बाहर के जीवन की भूमे का को वो शامिल करते हैं तो निश्चित रूप से वो परियावरन अद्यन की तरफ बढ़ रहे होते हैं और इस प्रकार हम यह एक मान लेते हैं या यह क्या सकते हैं कि परियावरन अद्यन स्वत ही एक जीवन जीने की इस्तिती है बच्चे परियावरन को कैसे समझते हैं यह दूसरी बात है पर एक सिक्षक के लिए भी परियावरन को जानना और समझना एक बहुत प्रकार से एक आवशक इस्तिति है परियावरन को आप तीन प्रकार से समझ सकते हैं जहां पर आप परियावरन के द्वारा परिवेश के द् यहां पर परियावन जो अध्यन है वो एक माध्यम बन जाता है परियावन के दूरा हम सीख रहे होते हैं जैसे वास्तिवी घटनाओं का हम जिकर करते हैं आज सर्दी है आज बारिस होगी आज मोसम में गर्मी है इनके कारणों के बारे में बच्चों से हम कुछ-कुछ के तरफ बढ़ती है उसमें अधिगम को बेतर बना पाती है हम बच्चों को अभ्यास कराते हैं और यह अभ्यास जो है यह बिसिकली उस परियावरण के द्वारा सीखने के तरफ बढ़ रहा होता है और इस सीधा जुड़ा होता है जहां पर बच्चा अपने अनुभाण के आ एक महीने में हमारे यहां पर तापमान किस प्रकार का रहा कितनी बढ़ोतरी हुई कितनी कमी हुई हमारे आसपास के परिवेस में किस-किस प्रकार की मिट्टी की उपलब्दता है इनके आधार पर हम बच्चों को परिवेस का या परिवेस को विशेवस्तु बना कर हम समझ किन किन उपयोगों में किन किन तरह के कामों में उपयोग लिया जाता है अगर हम यह सब बाते बताते हैं यह सब बाते हैं अगर हम काक्सा में चर्चा करते हैं तो निश्चित रूप से हम पर्यावरन के बारे में बता रहे होंगे और यहां पर पर्यावरन एक विशे को भी बताता है कि मानोक्रसी के साथ क्या रिष्टा है मानोक्रसी पर किस रूप से निर्भर करता है कि कपड़े जो पहनता है वो कहां से आए वो जो ओजार इस्तेमाल करता है उनका उपियोग क्या है उन ओजारों को बनाने में उस प्रकृति के कितना कितना संबंध है यह सिखाते हैं यहां पर परियावन के लिए सिखाने से अभी परियावरण के संदर में बहुत मैतुपून है आज जिस तरह कि परियावरण के संकट से हम जूज रहे हैं वो परियावरण अध्यन के लिए बहुत बड़ी चिंता का मामला है जिसको हम अपनी कर्षा में बच्चों से बातचीत करके बहस करके उनके अपने अनुभवों को शामिल करके आगे की चर्चा में हम लोग इसके बारे में बिस्तित चर्चा करेंगे पर ये बाते हैं जो मैतुपून अभी समझना है वो ये कि परियावरण विशे अपने आप में पद्दती भी है परियावरण अपने आप में विशे बस्तू भी है और परियावरण अप विचार बनाए तो विचार करने से पूरू उसे कुछ खास बाते धान रखनी होंगी जिनमें यह मैत्वपूर्ण है कि जब भी वो किसी भी किसी भी विदी का वो चाहिन करें बले गति विदी के बारे में बात करें या सयोगात्मक शिक्षन अदिगम के बारे में बात करें या अवलोकन के लिए तैयार रहे पर इन सब गतिविदियों के तरफ बढ़ने से पूर ये आवशक है कि वो उन गतिविदियों के बारे में उस मेथड के बारे में उस विदी के बारे में इस पस्ट रहे और ये भी पता करे कि इस गतिविदी का या इस मेथड का उसके विश प्रारम्भी कक्षाओं में जहां पर कक्षा 1-2-2-3-4-5-5 इन सब को लेकर अगर उबात करता है या चटी साथ वे-8 वी कक्षा भी अगर आप लोग पढ़ा रहे हैं तो सबी कक्षाओं के बच्चों की अपनी आयू की स्थिति अलग-अलग है तो इनकी आधार पर हमें ये आज हमने यह जाना यह समझा और कल की करक्षा में हम यह करने जा रहे हैं तो उनकी में एक कोतुवल होगा उनमें एक उत्सा होगा उनमें एक पूरु तयारी होगी उनके सामने अचानक से कोई इस्तिति नहीं आ रही होगी तो हमें इस गटना से बचना चाहिए कि हम बच्चों के सामने अचानक से को इस्तिती पैदा करें हम बच्चों को बताएं और उनसे भी सयोग लें क्यों कि जैसा कि पूर में मैंने आपको बताया कि ये करक्षा बच्चों की है, बच्चों के लिए है वो गतिविदियां वो अपने के लिए आयुजित करते हैं और उनका उत्सा तब रहेगा जब उनकी भागिदारी होगी और उनकी भागिदारी को सुनिशित करने का सबसे बड़ा पैमाना यह है कि हम जो भी गतिविदि करने जा रहे हैं जो भी प्रकरिया अपनाने जा रहे हैं उसके बारे में बच्चों से पूर में ही चर्चा करें एक सिक्षक को यह देखना बहुत जरूरी है कि किस-किस प्रकार के संसादन उस आने वाली कक्षा में गतिविदी में या अधिगम प्रक्रिया में जरुवत पढ़ने वाली है ये संसादन क्या उनके कक्षा में उपलब्द है ये संसादन कक्षा से बहर यानि की विध्याले में या विध्याले के बार यानि समाज में उपलब्द है तो इस प्रकार के संसादन उनके विवस्ता करना, उनके बारे में विचार करना और उनके बारे में चर्चा करना, एक सम्धन शिल सिख्षक के लिए, एक पर्यावर्ण पढ़ाने वाली सिख्षक के लिए बहुत महतो पूर्ण है, आप अपनी कक्षा में इस बारे में चर्च कि यह सब संसाधन आपको अपनी करक्षा या विद्याले में ना मिले। बच्चों के घरों में होंगे। यह आप ऐसा करते हैं तो बच्चों के घरों को भी आप अपने विद्याले से जोड रहे होते हैं। सीखने का महौल बनाना ये महतुपूर्ण जिम्मेदारी है। जिसा कि आप सब जानते कि कोई भी गति विद्याले बेतर होगी, कोई भी सीखने सिखाने की परंपरा या प्रक्रिया बेतर होगी जब उसमें सभी बच्चों को काम करने के समान अवसर मिलें। एक सिख्षक को ये भी मानना और जानना चाहिए कि सीखने की एक से अधिक विद्यां काम कर सकती है। एक वो विद्यां जो कक्षा में हो सकती हैं, कक्षा के अंदर या स्कूल के अंदर आप कर सकते हैं, एक वो विद्यां जो कक्षा के बाहर होती हैं, और रचनात्मक कारिये, कुछ खासर के कारिये जो एकदम रचनात्मक हैं, उनको भी हम हमारी सिख्षन अधिक विद्यों म इस्तिमाल करता है, छोटी कक्षाओं में भी हम लोग कई बार इसको कर लेते हैं, तो ये भी एक ऐसी विदी है जो आप अपनी कक्षाओं में कर सकते हैं, अब ये विशे की प्रकरती है और विशे की मांग के अनुसरा आपको तेह करना होगा, मांचितर निर्मान करना, बच्चों से नक्से बनाना, बच्चों से उनके स्कूल के बारे में, घर के बारे में, उनके अबाजार के बारे में, उनके महले या बस्ती के बारे में, कि विद्याले कितना दूर है, उनके दोस्तों का घर, उनके जो उनके अपने मित्र हैं, उनका रास्तों से जाते हैं, आप ये भी गतिविदी बच्चों को दे सकते हैं, या मानचितर निर्मान की कोशल का विकास कर सकते हैं, कि आप घर से हैं, जब इस्कूल आते हैं, तो रास्ते में किन-किन के घर होते हैं, कौन-कौन से प्रमुक मैतपूर्ण इस्तला आप देखते वे आते हैं, आईए हम इनका मानचितर बनाते हैं, बले हो मानचितर प्यमाने पर ना हो, बले हो मानचितर वो सटिक ना बने, पर एक प्रकार से आप मानचितर निर्मान की कोशल का बच्चों में विकास कर सकते हैं, बच्चों को समय में बना कर अपनी क इन विकल्पों पर चर्चा बच्चे बखु भी करेंगे यदि आप उन्हें चर्चा का आउसर देते हैं अपनी कख्षा में तो यह भी कख्षा के अंदर की जाने वाली गतिविदी है इस प्रकार से पर्यावन अध्यान के बारे मां बात कर सकते हैं पाठों के जो अंदर प्रश्ण उत्तर दिये जाते हैं उनके उत्तर भी आप बच्चों से माध्यम से जानकर आप बात कर सकते हैं बच्चों के पास अपनी खुद प्रश्ण होते हैं उन प्रश्णों से भी आप अपनी कख्षा को आगे बढ़ा सकते हैं और प्रश्ण उतर पॉस्टर का निर्मान करा सकते हैं, चित्रिकला का निर्मान करा सकते हैं, ये भी एक माध्यम हैं बच्चों को खास तोर पे छोटी कक्षाओं में सीखने शिखाने का मोगा देने का, की प्रकार की गतिविदिया आप कर सकते हैं, जिनमें मोटे तोर पर अवलोकन हैं, सवाल ह कर सकते हैं अनुमान लगा सकते हैं उनकी बीच के संबंदों को संबंदों पर बात कर सकते हैं प्रियोग करा सकते हैं उनको कुछ खासरी चीजी दिखा सकते हैं आप यह भी कर सकते हैं कि जल की कौन-कौन सी अवस्ता है जल जब जम जाता है तो बर्फ की रूप में आता है त जिनके बारे में हम बड़े कोतूल से बच्चे करना और समझना चाहते हैं, जैसे घूमना, अवलोकन करने के साथ साथ, और बाहर जाकर आकड़े इकत्रित करना, आप उन्हें काम दे सकते हैं, कि उनकी बस्ती का जो प्रमुक बाजार है, उनके गाउं का जो मुख्य बाजार किस मौसम में किस प्रकार की सामगरी बिकने को आती है, उसकी बिकरी के लिए कौन-कौन से केंदर होते हैं, वो सामान कहां से आ रहे हैं, इसे कौन से सामान है, जो गाउं में ही उत्पाधित होते हैं, इसे कौन से सामगरी है, जो गाउं से बाहर से आती है, मश्चिने कहां से आती है, उनके याँ पर कोई ओर सामान है, अनाज कहां से आता है अन informing से इंस सबके बारे में हम बात कर सकते हैं आकड़ों का संगर्ण कराके उनका मुल्याँकन कर सकते कुछ सर्वेबियां बच्चों से करा सकते हैं इस मौसम में कौन से फसल पैदा होती है इस फसल को लोग किसान बेचने कहा जाते हैं उनके बजार में किस प्रकार की फसलों की आवक सबसे ज़्यादा है ये बाचीत कर सकते हैं अपने घर में बच्चे बाचीत करते हैं ये तमाव वो बाते हैं जो आप उन्हें कक्सा से बाहर करके दिखाते हैं तो बच्चे बड़ी उत्सुकता से भाग लेंगे और ये भी परियावन अध्यन की एक मजबूत विदी है अलोकन करना, खोज करना, इसके लिए हमें प्रिरिट करना बहुत इंपोर्टेंट होता है, बहुत महत्पून बात है हमारे लिए बच्चों को आप खुद भी कुछ गटनाओं के आधार पर बहार भी परदसन करके दिखा सकते हैं, खेल विदी, बच्चों के लिए बहुत रोचक विदी है तो यह तमाम विदियां वो हैं जो कक्षा के बहार के जाने वाली विदियां हैं और इन विदियों में बच्चे महत्पून बुमे का निभार होते हैं परियावन अध्यन के लिए कुछ विधियां इसी जो कक्षा में भी होती है, कुछ कक्षा के बाहर भी होती है, इनका कोई खास तरह का विवाजन नहीं है, इसी प्रकार से कुछ रचनात्मक संपरेशन विधियां भी हैं, जो आप कहीं भी कर सकते हैं, कक्षा के अंदर या कक प्रकार से यह रचनातमक विदिया हैं। इस प्रकार की विधी या इस प्रकार की अधिनमं प्रकृरिया भी आपको अपनी करनी चाहिए बच्चों से कुछ खास रही घटनाओं के बारे में बहस कराना, उनकी विचारों को अभीवक्ति देना लिखवाना कुछ खास रही के शब्दों का उच्चारन कराना ये भी एक प्रकार से रोचकता के साथ काम करता है तो इससे उनकी संप्रिशन जो क्षमता है, उसका विकास होता है कहानी और कविता बच्चों के लिए बहुत रोचक है और अकसर एक सिक्षक को एक लोगप्री सिक्षक के बारे में ये माना जाता है कि बच्चे उसे इसलिए पसंद करते हैं कि हमारी सिक्षक, हमारी सिक्षिका, हमारी पार्ट को कहानी के माध्यम से सुरू करती है तो कहानी और कविता एक बहुत मजबूत विधा है सीखने सिखाने के परंपरा में गटनाओं को सुनाना और उन गटनाओं का विश्टेशन करना गटनाओं को सुनाने से अभी पराहिए है मान लीजिए कि हम बच्चों को इस प्रकारी चिंताओं में डालें कि अगर इस मौसम में बहुत बारिस हुई तो क्या हो जाएगा बारिस नहीं हुई तो क्या होगा बहुत अधिक सर्दी होगी तो क्या होगा यदि मान लीजिए उसके आसपास में जो नालाय पाने का वो सोख जाएगा तो उस पर क्या असर पड़ेगा इस प्रकारी घटनाओं का विस्टेशन कराना अपने आप में उन घटनाओं के जो प्रमुक कारण है उनके बारे में उनका परीचे कराना भी है और बच्चों को ये इन सब में अनन्द आएगा निश्यत रूप से आप ये मानिए कि एक सिक्षक के लिए आपको लगता हो कि ये बड़ी बात है या हो सकता है छोटी कक्साओं के बच्चे ऐसा ना कर सके ये हमारा ब्रहम है हमें उनको ऐसा मौका देना चाहिए क्योंकि उनके पास भी विकल्प हैं उनके पास भी उन आपके प्रस्वन के जवाब हैं आप उन्हें अवसर दीजिए उनके पास अपने अनुभों के आधार पर तो ये भी गतिविदी है ये भी एक प्रकार से सीखने शिखाने की एक मजबूत प्रक्रिया बनती है आप अपनी कक्सा में बच्चों को साथ-साथ काम करने के अवसर दें इदिया आप ऐसा करते हैं तो उनमें कुछ रचनात मकता है वो बढ़ेगी उनको कुछ आजादी दें काम करने के लिए बच्चे इदिया ऐसा करते हैं तो निश्चत रूप से वो उस परियावन अध्यन विशे में या उसकी इतर भी एक विशे के साथ दूशे विशे के साथ जुड़ाओ करके एक गतिविदी का दूशे गतिविदी के साथ जुड़ाओ करके आप अपनी कख्चा में बहतर सिक्षन अधिगम की प्रक्रिया है उसको एक प्रकार से आकार दे रहे होंगे एक सिक्षा के लिए ये बहुत महत्वण बन जाता है कि जब भी वो किसी भी गतिविदी का कि आयोजना करना वाला हो या उसके बारे में तयारी करने वाला हो तो निश्चित रूप से वो योजना का निर्मान करे ये योजना उस विशे की प्रकरती के साथ संबंदित हो गति विदियों का या किसी प्रकार का जो आपने सिक्षन अधिगम की जो प्रकरिया करने वाले है वो एक से अधिग भी हो सकती है तो आपको ये पता हो कि कौन सी विदिक किस प्रकार से जुड़ने वाली है करा रहे होंगे एक आयतन की जो बड़ी आउधारण है उसके बार हिम बता रहे होंगे तो ऐसा करके आप कई प्रकार की विदियों का ओलोकन के साथ मुल्यांकन का मापन का इनका उप्योग कर साथ अपनी कक्षा में उन स्थानों को बरकरार रखें जहां पर बच्चे उत्सुकता पूर्व भाग ले सकें और ये तब संभव होगा जब हमारी उस पूरी गतिविदी में बच्चों की भी भागिदारी होगी हमारी पूरी प्रकरियाओं में बच्चे भी भाग लेंगे बच्चों को लगेगा कि कक्षा उनके लिए है और आज सीकनी सिखानी की जो बातचीत वो आनूरों खुद ने दैयार किये सिखशक सिर्ख ओर सिख उन्हें संसाधन बुय कराने वाला है सिखशक ुन्हें बताने वाले हैं कि कैसे करना है सिख्शक की भूमिका सिर्फ इतन संस्यादनों के बारे में पता होना चाहिए और जब आप ऐसा करते हैं तो आप अपनी वी गतिविदी में अपनी प्रक्रिया में जो संस्यादनों की आशकता होती है कि निग्डियोंका फर पूर इस्तेGuार amura करेंगे आप बेतर सिक्षन अधिगम के लिए काम कर रहे होंगे इन वीडियों के साथ-साथ ये भी मैत्वपूर्ण है कि एक आपकी कक्षा में एक लोगतांत्रिक माहौल हो किसने सिखा के बजाए आप इस बात पर जोड़ दें क्या और केसी सिखा जाता है एक दूशे को प्रोसाहित करने का माहौल हो सभी के विचारों उनके नजरियों को समझा जाए और आपकी कक्षा में परतिस प्रिदा का माहौल न रहे यदि आप ऐसा करते हैं तो आपकी विधियां और आपका ये तरीका दोनों मिलकर उस परियावरण अध्यन विशे को बहुत रोचक बना रहा होगा बच्चों की भाषा को महतु देंगे उनको सम्मान मिलेगा तो उनके भागेदारी बढ़ रही होगी बच्चे इस बास से न डरें कि वो असफल हो जाएंगे या बैतर परिनाम न दे पाएंगे उनको सजान नहीं मिलेगी तो अगर इस तरगी विवस्ता स्कूल में होती है या अपनी करक्षा में आप बनाते हैं तो निश्चित रूप से बच्चों की भागेदारी बढ़ेगी आपको एक सिक्षक के नाते ना खड़े होकर एक साती की रूप में खड़े होना है और एक ऐसा बातावरन बनाना है जहां पर बच्चों को सवाल पूछने की आजादी हो भयमुक्त बातावरन हो और ये तब संबव होगा जब बच्चे आपसे अपने पन के साथ बात करेंगे और ये अपना पन तब होगा जब आप उनको की नाम से बुलाएं बहुत अच्छी बात मानी जाती है कि आप एक सिक्षक सभी बच्चों का नाम जानता है और नाम से आप उन्हें संब्वधित करते हैं बच्चों को खुद से काम करने के आउसर दें उनमें रचना धर्मिता का विकास होगा उनके अनुभवों को कक्षा में जोड़ें उनकी बातों को आप ध्यान पूरवक सुनें और उन्हें अपनी ज्यान का निर्मान करने का आउसर दें और वो खुद फैसना ले पाएं यदि आप ऐसा करते हैं तो निश्चित रूप से आपकी कक्षा बैतर भागिदारी वाली होगी आपके पास जो भी सीखने शिखाने के जो तरीके हैं उपागम हैं वो उस विशे के साथ बैतर रूप से जुड़ रहे होंगे एक आपकी भूमिका के बारे में कि आप एक सक्री अधिगम करता के रूप में है तो निश्चित रूप से आपके द्वारा की जाने वाली किसी भी प्रकार का स्रिक्षन अधिगम प्रक्रिया उस विशे के साथ रोचकता के साथ जुड़ेगी उसे प्रभावी बनाएगी और उसके परिडाम बहुत सकारात्मक होंगे बहुत उस्साही होंगे और बच्चे उन में बहुत कुछ सरजन कर पाएंगे और अपने आपको बैतर रूप से बैतर रूप से एक अधिटा के रूप में जोड़ पाएंगे और आप एक निश्चत रूप से लोगपरी शिख्षक के रूप में, एक बैतर पढ़ाने वाली शिख्षक के रूप में और उस विशे को बैतर समझने वाली शिख्षक के रूप में जाने और पैचाने जाएंगे धन्यवाद